हाँ तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है आकाश शर्मा, स्वागत करता हूँ आप सभी का हमारे youtube चैनल sharma ji classes में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान के कुछ ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि आपकी सभी प्रतियोगी परीक्षाओं की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अगर आप भी Mp police constable 2021 के लिए तैयारी कर रहे हैं तो आपको इन प्रश्नों को जरूर पढ़कर जाना चाहिए। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम उन्हीं प्रश्नों के बारे में चर्चा करेंगे जो आपके पहले कई बार एग्जामों में पूछे जा चुके हैं और जिनके आगे भी पूछे जाने की संभावना है। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले जल्दी से वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए तो जल्दी से चैनल को subscribe कर लीजिए, साथ ही में bell icon को प्रेस कर दीजिए जिससे आपको हमारे आने वाले नए वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहे। साथ ही अगर आप हमारे व्हाट्सअप ग्रुप से ज्वाइन होना चाहते हैं तो डिस्प्ले पर नंबर दिया गया है, आप इस नंबर पर ज्वाइन लिखकर मैसेज सेंड कर सकते हैं, आपको हमारे व्हाट्सअप ग्रुप से ऐड कर दिया जाएगा। तो चलेंगे दोस्तों सीधा वीडियो की तरफ, देखेंगे आज का हमारा पहला प्रश्न। प्रश्न है दोस्तों आज का आपका पहला कि मध्य प्रदेश में सती प्रणाली का प्रमाण एरण के शिलालेख में है, यह शिलालेख किस शासक का है? ठीक है, क्या है दोस्तों आपका प्रश्न कि मध्य प्रदेश में जो सती प्रथा थी उसका प्रमाण एरण के शिलालेख में है, यह जो शिलालेख है वो किस शासक का था? इसके ऑप्शन दिए हैं आपको, option A Budhagupta, option B Ramagupta, option C Bhanugupta और ऑप्शन डी है आपका गोपराज। तो इसका जो दोस्तों आपका राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, क्या हो जाएगा इसका right answer? Option number C Bhanugupta. यह जो शिलालेख है दोस्तों किस शासक का है? भानुगुप्त का है। दोस्तों मैं आपको प्रश्न पढ़कर बताऊं और उसके चारों ऑप्शन सुनाऊं, उनको सुनने के बाद में अगर आपको सवाल का आंसर पता है तो आप उसका आंसर कमेंट जरूर करें, जिससे आपको पता चलेगा कि आपकी तैयारी कितनी बेहतर है और आपके कितने प्रश्न सही होता है। ठीक है, तो चलेंगे दोस्तों अगले सवाल की तरफ। अगला प्रश्न है दोस्तों आपका बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न कि उज्जैन का प्रसिद्ध गोपाल मंदिर किसके द्वारा बनाया गया था? ठीक है, उज्जैन का एक प्रसिद्ध मंदिर दोस्तों कौन सा? गोपाल मंदिर है, वो किसने बनाया था? Option A Gir Bahadur Nagar, option B Baija Bai, option C Narhari Shah और ऑप्शन डी है आपका छत्रसाल। तो इसका जो आपका राइट आंसर है दोस्तों वो क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, क्या हो जाएगा दोस्तों इसका right answer? Option number C Narhari Shah. Ujjain स्थित जो गोपाल मंदिर है दोस्तों वो किसने बनवाया था? नरहरि शाह ने ये मंदिर बनवाया था। आइए दोस्तों चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न आपका बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है कि महर्षि संदीपनी का आश्रम कहाँ पर स्थित है? Option A Ujjain, option B Jabalpur, option C Satna और ऑप्शन डी है आपका देवास। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, क्या हो जाएगा दोस्तों right answer? Option number A Ujjain. Maharshi Sandipani का जो आश्रम है जहाँ पर श्री कृष्ण और बलराम जी ने शिक्षा ग्रहण की थी दोस्तों वो कौन सा आश्रम है? संदीपनी आश्रम है। और जो कहाँ पर स्थित है? ये स्थित है आपका उज्जैन शहर में। ठीक है, चलेंगे अगले प्रश्न पर। प्रश्न है दोस्तों आपका अगला बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। दोस्तों मैं आपको अभी भी बता दे रहा हूँ कि मैं जो आपको इस वीडियो में प्रश्न बता रहा हूँ वो आपका एक एक प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। इनको आपको बिल्कुल रट कर एग्जाम में जाना है, यहाँ से बिल्कुल आपके प्रश्न ज़रूर बनेंगे। क्या प्रश्न है आपका अगला कि भीमबेटका की गुफाएं मध्य प्रदेश के किस जिले में स्थित हैं? प्रसिद्ध जो भीमबेटका की गुफाएं दोस्तों वो किस जिले में आती हैं? ऑप्शन ए राजगढ़ जिले में, ऑप्शन बी रायसेन जिले में, ऑप्शन सी सीहोर जिले में और ऑप्शन डी है आपका मंदसौर जिले में। तो इसका जो आपका राइट आंसर है दोस्तों वो क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। क्या हो जाएगा दोस्तों right answer? Option number B Raisen. यानी कि जो आपकी भीमबेटका की गुफा ये किस जिले में आती है दोस्तों? रायसेन जिले में ये स्थित है। कौन सी? भीमबेटका की गुफाएं। तो गुफाओं के ऊपर मैंने वीडियो एक बनाया हुआ है Mp Gk का, तो आपको अगर गुफाओं के बारे में डिटेल से पढ़ना हो तो आप वो वीडियो देख सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने उसका लिंक दिया है, वहाँ जाकर आप वो वीडियो देख सकते हैं, जहाँ पर आपको मध्य प्रदेश की प्रमुख गुफाओं के बारे में जानकारी मिल जाएगी, कौन सी गुफा कहाँ पर है और किस गुफा की क्या विशेषता है। ठीक है, चलेंगे हम हमारे अगले प्रश्न की तरफ। तो दोस्तों चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है आपका कि मध्य प्रदेश का कौन सा दक्षिण भारतीय पद्धति से बनाया गया है। यानी कि आपसे पूछा गया कि इनमें से जो इमारत है इनमें से कौन सी मंदिर है जो कि दक्षिण भारतीय पद्धति से बनाया गया है। दोस्तों इससे पहले जब वीडियो में हमने टॉप 35 क्वेश्चन देखे थे Mp Gk को, उसमें मैंने आपको एक प्रश्न बताया था। प्रश्न था उसमें आपका कि तेली का मंदिर कहाँ स्थित है। तो मैंने आपको बताया था कि तेली का मंदिर ग्वालियर में स्थित है और उसकी विशेषता भी मैंने आपको बताई थी कि ये जो मंदिर है एकमात्र ऐसा मंदिर है उत्तर भारत का जो कि द्रविड़ शैली से बनाया गया है। द्रविड़ शैली से यानी कि द्रविड़ शैली के जो मंदिर बनाए जाते हैं दोस्तों ये कहाँ पर बनाए जाते हैं? अक्सर दक्षिण भारत में इसमें बनाए जाते हैं। और जो हमारा उत्तर भारत में जो मंदिर बनाए जाते हैं वो कौन सी शैली में बनते हैं? नागर शैली में बनते हैं। तो ये जो आपको प्रश्न दिया है कि मध्य प्रदेश का कौन सा मंदिर दक्षिण भारतीय पद्धति से बनाया गया है, ऑप्शन ए सास बहू का मंदिर, ऑप्शन बी तेली का मंदिर, ऑप्शन सी नवग्रह मंदिर और ऑप्शन डी आपका गोपाल मंदिर। तो दोस्तों जिसने वो वीडियो आपने देखा है उसको आपको आंसर पता होगा कि जो तेली का मंदिर है वो दक्षिण भारतीय पद्धति से बनाया गया मंदिर है और ये कहाँ पर स्थित है दोस्तों? ये मंदिर स्थित है ग्वालियर जिले में। ठीक है, और ये दोस्तों उत्तर भारत में एकमात्र मंदिर है जो दक्षिण भारतीय पद्धति से बनाया गया है। इसके अलावा उत्तर भारत में आपको कोई सा मंदिर देखने को नहीं मिलेगा जो कि दक्षिणी पद्धति से बनाया गया हो। ठीक है, लेंगे दोस्तों अगले प्रश्न की तरफ। बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। क्यों है? क्योंकि ये एक ऐसा प्रश्न है दोस्तों जिससे आपके चार क्वेश्चन कंप्लीट होंगे। कितने क्वेश्चन दोस्तों? चार कंप्लीट क्वेश्चन होंगे आपके इस एक ही प्रश्न से, क्योंकि प्रश्न दिया गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही नहीं है। आपको बताया ना कि इसमें कौन सा जोड़ा है जो सही नहीं है। तो पहला ऑप्शन आपका पावागिरी खरगोन में, यानी कि आपको पता होना चाहिए कि जो पावागिरी है वो कहाँ पर है दोस्तों? खरगोन जिले में। यानी कि आपका जो पहला ऑप्शन है ये तो बिल्कुल सही है।
आगे चलते हैं, उदयगिरी शहडोल। जी हाँ दोस्तों, ये हो जाएगा आपका राइट आंसर, यानी कि ये जो सो जोड़ा है वो कैसा है, सही नहीं है। उदयगिरी की जो गुफा है या जो उदयगिरी है कहाँ पर है, शहडोल में नहीं है दोस्तों, ये है विदिशा में, ठीक है। आगे चलते हैं दोस्तों, देख लेते हैं ताकि आपका ये क्वेश्चन है कंप्लीट हो जाए। अमरकंटक जो है दोस्तों कौन से ज़िले में है, शहडोल ज़िले में, ठीक है। और जो भरतरी की गुफा है ये कहाँ पर है दोस्तों, धार जिले में, ठीक है। ये आपके तीनों क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं, इससे कि भरतरी की गुफा धार में है, अमरकंटक शहडोल में है और पावागिरी जो है खरगोन में, ठीक है। और उदयगिरी का भी मैंने आपको बता दिया कि उदयगिरी जो है कहाँ पर है आपकी विदिशा जिले में, ठीक है। तो ये जो आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, इनमें से हमसे पूछा गया था कि कौन सा जोड़ा सही नहीं है, तो ये वाला जोड़ा इसका सही नहीं है, ठीक है। चलेंगे दोस्तों अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है दोस्तों आपका बहुत ही ज़्यादा सरल प्रश्न है, बच्चा भी इसका आंसर बता देगा कि महाकालेश्वर मंदिर कहाँ स्थित है। Option A Ujjain, option B Dhar, option C Vidisha और ऑप्शन डी है दोस्तों इसका सीधी। तो इसका तो मुझे पता है कि आप बिल्कुल आंख बंद करके इसका आंसर लगा दोगे कि ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। कहाँ पर है दोस्तों आपका महाकाल का मंदिर? उज्जैन में स्थित है। देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न आपका कि जय विलास महल कहाँ पर स्थित है? Option A Seoni, option B Katni, option C Satna और ऑप्शन डी आपका ग्वालियर। तो दोस्तों आपका जो जय विलास महल है ये कहाँ पर स्थित है? इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक। क्या हो जाएगा दोस्तों इसका right answer? Option number D Gwalior. आपका जो जयविलास महल है ये कहाँ पर स्थित है? ग्वालियर पर स्थित है, ठीक है। दोस्तों बहुत जल्द आपको महलों के बारे में एक वीडियो में बनाकर तैयार कर दूंगा, जिससे आपको मैं आपको सभी मध्य प्रदेश के प्रमुख महलों के बारे में जानकारी मिल जाएगी, कौन सा महल कहाँ पर स्थित है, ठीक है। चलेंगे हम अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न दोस्तों बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। किलों के ऊपर एक एक प्रश्न एग्जाम में आपसे Mp Gk का जरूर पूछा जाएगा। प्रश्न आपका ये है कि अलाउद्दीन खिलजी द्वारा निम्नलिखित में से कौन सा किला बनवाया गया था? Option A Mandsaur, option B Ginnaurgarh, option C Narwar और ऑप्शन डी है आपका मंडला। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। क्या हो जाएगा इसका right answer? Option number A Mandsaur. क्योंकि दोस्तों मैंने किलों के ऊपर एक वीडियो बनाया हुआ है कि कौन सा किला कहाँ पर स्थित है और वो उसके निर्माणकर्ता कौन है, मतलब उसको किसने बनवाया है। अगर आपने वीडियो नहीं देखा तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक देख सकते हैं, ठीक है। वहाँ से आपको वीडियो मिल जाएगा। दोस्तों जिसने वो वीडियो देखा होगा उसको इसका आंसर बिल्कुल एग्जैक्ट पता होगा कि अलाउद्दीन खिलजी द्वारा बनवाया गया किला कौन सा था, मंदसौर का किला था, ठीक है। चलते दोस्तों अगले प्रश्न पर। जी हाँ देखिए दोस्तों एक और किले के ऊपर एक और प्रश्न पूछ लिया गया है आपसे कि मध्य प्रदेश का प्रसिद्ध चंदेरी किला किसने बनाया था, ठीक है। चंदेरी का जो किला है दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये कहाँ पर स्थित है, अशोकनगर में स्थित है, ठीक है।
ऑप्शन ए है इसका कीर्तिपाल, ऑप्शन बी है अजयपाल, ऑप्शन सी है सूरज सेन और ऑप्शन डी आपका इसका उदय वर्मन। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, क्या हो जाएगा इसका right answer? Option number A Kirtipal. किसने बनवाया था दोस्तों मध्य प्रदेश का प्रसिद्ध चंदेरी का किला? राजा कीर्तिपाल ने बनवाया था, जो कि कहाँ पर स्थित है? अशोकनगर जिले में स्थित है। दोस्तों अशोकनगर का जो ये चंदेरी है ये आपको पता होना चाहिए कि साड़ियों के लिए बहुत ही ज़्यादा प्रसिद्ध है। कौन सा? चंदेरी। ठीक, आपसे पूछा भी जा सकता है कि जो चंदेरी का किला है कहाँ पर है? चंदेरी का किला है चंदेरी अशोकनगर में। ठीक है, बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा कि मध्य प्रदेश का प्राचीन भैंसा देवी मंदिर किस जिले में स्थित है? कौन सा मंदिर दोस्तों? प्राचीन भैंसा देवी मंदिर किस जिले में स्थित है? ऑप्शन ए है इसका आपका Mandu, option B Chanderi, option C Betul और ऑप्शन डी है आपका रायसेन। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। क्या हो जाएगा इसका right answer? Option number C Betul. प्रसिद्ध जो भैंसा देवी मंदिर है कहाँ पर है दोस्तों? बैतूल जिले में स्थित है। अगला प्रश्न बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है कि नेपानगर मध्य प्रदेश के किस उद्योग से संबंधित है? ऑप्शन ए सूती कपड़ा, ऑप्शन बी चीनी, ऑप्शन सी समाचार पत्र और ऑप्शन डी आपका जूट। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, क्या हो जाएगा इसका right answer? Option number C समाचार पत्र। नेपानगर औद्योगिक केंद्र जो है यानी कि बुरहानपुर जिले में दोस्तों ये काय के लिए प्रसिद्ध है? समाचार पत्र के लिए प्रसिद्ध है, यानी कि समाचार पत्र से संबंधित उद्योग है। कौन सा? नेपानगर। ठीक, मध्य प्रदेश में उद्योगों के बारे में अगर आप डिटेल से पढ़ना चाहते हैं तो उस वीडियो का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहां जाकर वो वीडियो भी देख सकते हैं। ठीक है, चलेंगे दोस्तों हमारे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है दोस्तों आपका कि मध्य प्रदेश का कौन सा एकमात्र जिला है जहां अफीम की कृषि होती है? ठीक है, कौन सा जिला पूछा है दोस्तों आपसे? मध्य प्रदेश का एकमात्र ऐसा जिला पूछा है जहां पर अफीम की खेती की जाती है। तो उसके ऑप्शन दिए गए हैं आपको, option A Khandwa, option B Mandsaur, option C Rewa और ऑप्शन डी है दोस्तों आपका छिंदवाड़ा। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ये क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, क्या हो जाएगा इसका right answer? Option number B Mandsaur. Madhya Pradesh का कौन सा एकमात्र जिला जहाँ अफीम की खेती की जाती है दोस्तों? मंदसौर ऐसा जिला है जहाँ पर मध्य प्रदेश में अफीम की खेती की जाती है। अगला प्रश्न है दोस्तों आपका योजनाओं से संबंधित एक प्रश्न है योजनाओं से संबंधित भी आपको अच्छे से प्रश्न पढ़कर जाना है, क्योंकि आपसे परीक्षा में पूछा जा सकता है और पूछे जाने की पूरी पूरी संभावना है। ठीक है, योजनाओं को आपको अच्छे से बिल्कुल पढ़ के जाना है। जल्द, बहुत ही जल्द मैं दोस्तों इस पर एक वीडियो बना दूंगा, पुरानी योजनाओं के बारे में भी उसमें बता दूंगा और जो भी नई नई योजनाएं लागू हुई हैं उनके बारे में मैं आपको बता दूंगा। ठीक है, अभी हाल ही में ये प्रश्न करते हैं कि रोजगार गारंटी योजना मध्य प्रदेश में कब आरंभ हुई? ऑप्शन ए जनवरी 2005, ऑप्शन बी फरवरी 2006, ऑप्शन सी मार्च 2007 और ऑप्शन डी आपका सितंबर 2008। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। क्या हो जाएगा right answer? Option number B, फरवरी 2006 में मध्य प्रदेश में रोजगार गारंटी योजना प्रारंभ हुई थी। ठीक, अगला प्रश्न देखेंगे दोस्तों कि निम्नलिखित में से कौन सा मध्य प्रदेश का सर्वप्रथम तापीय विद्युत स्टेशन है? क्या प्रश्न है दोस्तों कि कौन सा मध्य प्रदेश का सर्वप्रथम तापीय विद्युत स्टेशन है? Option A Chandni, option B Amarkantak, option C Satpura और ऑप्शन डी आपका विंध्याचल। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, क्या हो जाएगा इसका right answer? Option number A, Chandni ताप विद्युत केंद्र। ये दोस्तों मध्य प्रदेश का पहला ताप विद्युत केंद्र है। कौन सा? चांदनी ताप विद्युत केंद्र। चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न पर। जी हाँ दोस्तों, नदियों से संबंधित एक प्रश्न है और प्रश्न वहीं से बना है जहाँ से मैंने आपको नदियों वाला जो टॉपिक पढ़ाया था उसमें ये प्रश्न बताया था। ठीक है, अगर आपने नदियों के ऊपर वाला वीडियो अभी तक नहीं देखा है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां जाकर वो वीडियो जरूर देखें। यहाँ पर आपको मध्य प्रदेश की जो प्रमुख नदियाँ हैं उनके बारे में सारी डिटेल मिल जाएगी। ठीक है, उसके टोटल चार पार्ट मैंने अपलोड किए हुए हैं, चारों का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। प्रश्न क्या है दोस्तों आपका कि माता टीला बांध किस नदी पर निर्मित है? जिनने वो वीडियो देखा है उसको इसका आंसर पता होगा। Option A Betwa, option B Thawar, option C Pench और ऑप्शन डी है आपका बाण गंगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, क्या हो जाएगा इसका right answer? Option number A, क्योंकि माता टीला बांध जो है किस नदी पर बनाया गया है दोस्तों? ये बनाया गया है बेतवा नदी पर। ठीक है, चलेंगे अगले प्रश्न पर। देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न। जी हाँ दोस्तों, अगला प्रश्न भी वहीं से बना है जहाँ से मैंने आपको पहले बताया था। अनुसंधान केंद्रों के बारे में एक वीडियो मैंने अपलोड किया हुआ है जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है दोस्तों। ठीक है, आपको वहां पर पता चल जाएगा कि कौन सा अनुसंधान केंद्र जो है कहां पर स्थित है। ठीक है, अगर आपने मेरे वीडियो पूरे देखे हुए हैं Mp Gk के तो आपसे लगभग Mp Gk का कोई भी क्वेश्चन ऐसा नहीं है जो कि नहीं बनेगा। ठीक है, प्रश्न क्या है दोस्तों आपका कि मध्य प्रदेश में राष्ट्रीय सोयाबीन शोध अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? Option A Shahdol, option B Shajapur, option C Indore और ऑप्शन डी आपका श्योपुर। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? जिन्होंने पढ़ा हुआ है उनको पता होगा कि इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी।
क्या होगा इसका right answer? Option number C. Madhya Pradesh में राष्ट्रीय सोयाबीन अनुसंधान केंद्र जो है दोस्तों कहाँ पर स्थित है? इंदौर में स्थित है। ठीक है, चलेंगे अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है आपका कि मध्य प्रदेश में कहाँ पर अधिकांश रूप से टैंकों द्वारा सिंचाई की जाती है? ऑप्शन ए टीकमगढ़ एवं छतरपुर में, ऑप्शन बी बालाघाट एवं सिवनी में, ऑप्शन सी रायसेन एवं मंडला में और ऑप्शन डी आपका छिंदवाड़ा एवं बैतूल में। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। क्या हो जाएगा इसका right answer? Option number B Balaghat एवं सिवनी में अधिकांश रूप से यहाँ पर टैंकों द्वारा सिंचाई दोस्तों की जाती है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न दोस्तों कि मध्य प्रदेश के किस जिले में सर्वाधिक सिंचाई की जाती है या सिंचाई होती है? Option A Gwalior, option B Chhindwara, option C Jabalpur और ऑप्शन डी है आपका होशंगाबाद। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका वो क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी। क्या हो जाएगा दोस्तों right answer? Option number D Hoshangabad. Madhya Pradesh का जो सर्वाधिक सिंचाई होती है वो कौन सा जिला है? होशंगाबाद जिला है। ठीक है, अगला प्रश्न है दोस्तों आपका कि मध्य प्रदेश का निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र चावल एवं कपास का क्षेत्र कहा जाता है? सर्वाधिक फसल उत्पादन वाले जिलों के बारे में जब आपको पढ़ाया था तो उसमें मैंने आपको बताया था कि कौन सा क्षेत्र क्या कहलाता है। ठीक है, सभी क्षेत्रों के बारे में बताया था कि कौन सा क्षेत्र कहाँ पर व्यापक है। ठीक है, तो इसमें आपको बताना है कि कौन सा क्षेत्र चावल एवं कपास का क्षेत्र कहा जाता है। Option A Khandwa, option B Shivpuri, option C Gwalior और ऑप्शन डी है आपका शाजापुर। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। क्या हो जाएगा दोस्तों इसका right answer? Option number A Khandwa, यानी कि चावल एवं कपास का क्षेत्र कौन सा कहलाता है? इनमें से खंडवा जिला इनमें से चावल और कपास का क्षेत्र कहलाता है। प्रश्न है दोस्तों आपका अगला बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपको मैं पहले ही बता चुका हूँ कि उज्जैन का प्रसिद्ध महाकालेश्वर मंदिर किस नदी के तट पर स्थित है? आपका जो महाकाल मंदिर है दोस्तों ये कहाँ पर स्थित है? उज्जैन में स्थित है, लेकिन आपसे पूछा गया कि ये कौन सी नदी पर स्थित है। आइए देखते हैं इसके ऑप्शन। ऑप्शन ए है दोस्तों आपका इसका सिंध नदी, ऑप्शन बी है दोस्तों आपका इसका केन नदी, ऑप्शन सी नर्मदा नदी और ऑप्शन डी आपका इसका शिप्रा नदी। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी। क्या हो जाएगा दोस्तों राइट आंसर इसका? ऑप्शन नंबर डी। आपका जो प्रसिद्ध महाकालेश्वर मंदिर है उज्जैन का वो किस नदी के किनारे पर है? शिप्रा नदी के किनारे पर, क्योंकि उज्जैन कौन सी नदी के किनारे पर बसा हुआ है दोस्तों? शिप्रा नदी के किनारे पर। ठीक है, आइए चलेंगे अगले प्रश्न की तरफ। देखते हैं दोस्तों नदी के ऊपर एक और प्रश्न पूछा गया है आपसे कि चंबल नदी का उद्गम निम्नलिखित में से किस स्थान से होता है?
कहाँ से होता है चंबल नदी का उद्गम दोस्तों? आपने नदी वाला वीडियो देखा होगा तो आपको जरूर पता होगा, मैंने उसमें आपको बताया था, ठीक है। ऑप्शन है ए है आपका भिंड, ऑप्शन बी है रतलाम, ऑप्शन सी है महू और ऑप्शन डी आपका उज्जैन। तो इसका आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। क्या हो जाएगा इसका right answer? Option number C Mhow. Chambal नदी का जो उद्गम उद्गम होता है दोस्तों कहाँ से होता है? ये महू से होता है। वहाँ पर भी एक पहाड़ी, जिसको पहाड़ी का नाम भी आपसे पूछा जा सकता है, कौन सी पहाड़ी दोस्तों? जाना बाबा की पहाड़ी, ठीक है, जिसको हम परशुराम जी की जन्मस्थली भी बोलते हैं, ठीक है। जाना बाबा की पहाड़ी कहाँ पर? ये महू में है। देखेंगे अगला प्रश्न आपका, मध्य प्रदेश में निम्नलिखित में से किन दो नदियों का संगम प्राणहिता के नाम से जाना जाता है? प्रण प्रणहिता या प्राणहिता इसे आप बोल सकते हैं, ठीक है। तो आपको बताना है कि निम्नलिखित में से किन दो नदियों का संगम जो है प्रणहिता के नाम से जाना जाता है। दोस्तों सेम क्वेश्चन मैंने जब नदियों के बारे में पढ़ाया था तो बताया था मैंने कि प्राणहिता के नाम से किन किन नदियों का संगम होता है, ठीक है। ऑप्शन ए है आपका वैनगंगा और वर्धा नदी, ऑप्शन बी है कुमारी और वर्धा नदी, ऑप्शन सी कुनो तथा पार्वती नदी और ऑप्शन डी आपका तवा तथा शिप्रा नदी। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। क्या हो जाएगा इसका right answer? Option number A, Wainganga और वर्धा नदी जो है दोस्तों इनका जो संगम स्थल है वो क्या कहलाता है? प्राणहिता के नाम से जाना जाता है, ठीक है। आपको इन दोनों नदियों के नाम याद रखना है, वैनगंगा और वर्धा नदी का संगम जो होता है क्या कहलाता है? प्राणहिता कहलाता है, ठीक है। चलेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा आरक्षित क्षेत्र दूधराज, जो मध्य प्रदेश का राजकीय पक्षी है, के संरक्षण के लिए प्रसिद्ध है? दोस्तों इसमें आपका एक और प्रश्न कंप्लीट हो जाता है। यहाँ पर आपको पता चलता है कि जो मध्य प्रदेश का राजकीय पक्षी है वो क्या है? दूधराज, जिसे हम इंग्लिश में पैराडाइज फ्लाई कैचर भी बोलते हैं, ठीक है। तो इसका ऑप्शन आपको दिया गया है कि इनमें से कौन सा इसके संरक्षण के लिए प्रसिद्ध है, कौन सा? देखेंगे हमारा ऑप्शन पहला है बोरी आरक्षित क्षेत्र, ऑप्शन बी सरदारपुर आरक्षित क्षेत्र, ऑप्शन सी सिंघोरी आरक्षित क्षेत्र और डी है आपका ऑप्शन पानपत आरक्षित क्षेत्र। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। क्या हो जाएगा राइट आंसर इसका? ऑप्शन नंबर बी सरदारपुर आरक्षित क्षेत्र, जो कि किस जिले में दोस्तों? ये धार जिले में, ठीक है। सरदारपुर आरक्षित क्षेत्र किस जिले में है? धार जिले में। देखते हैं दोस्तों हमारा अगला प्रश्न, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन से वृक्ष प्रमुख रूप से मध्य प्रदेश में पाए जाते हैं? ठीक है, आपको बताना है कि इनमें से कौन सा जो वृक्ष है मुख्य रूप से मध्य प्रदेश में पाया जाता है। ऑप्शन ए तेंदू, ऑप्शन बी बम्बू, ऑप्शन सी साल और ऑप्शन डी आपका टीक। तो इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। क्या हो जाएगा दोस्तों इसका right answer? Option number C साल इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है।
तो चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न जो आपका है वो मृदा से संबंधित है। मैंने आपको अभी मध्य प्रदेश में मृदा के बारे में नहीं पढ़ाया है, बहुत बहुत जल्द मैं आपको इसके बारे में भी पढ़ा दूंगा, ठीक है। मध्य प्रदेश में मृदा के बारे में बहुत जल्द आपको पढ़ा दिया जाएगा, ठीक। चलेंगे अभी हम प्रश्न की तरफ कि मध्य प्रदेश में अधिकांश काली मृदा कहाँ पाई जाती है? कहाँ पाई जाती है, कौन सा क्षेत्र है जहाँ पर काली मृदा पाई जाती है? ऑप्शन ए मालवा क्षेत्र में, ऑप्शन बी बुंदेलखंड क्षेत्र में, ऑप्शन सी बघेलखंड क्षेत्र में और ऑप्शन डी है आपका निमाड़ क्षेत्र में। तो इसका आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। क्या हो जाएगा इसका right answer? Option number A, Malwa क्षेत्र में दोस्तों अधिकांश काली मृदा पाई जाती है, ठीक है। ये दोस्तों आपको जब मैं आपको मृदा वाला चैप्टर पढ़ाऊंगा तो बिल्कुल आपको क्लियर हो जाएगा, ठीक है। अगले प्रश्न पर दोस्तों राष्ट्रीय उद्यान से संबंधित प्रश्न दिया गया है। यहाँ पर आपको मैं बता दूं कि अगर आपने राष्ट्रीय उद्यान वाला वीडियो अभी तक नहीं देखा है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है दोस्तों, बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है, आप उस वीडियो को जरूर देखें, ठीक है। मध्य प्रदेश के किस राष्ट्रीय उद्यान में सर्वाधिक बाघों की संख्या है, ये आपको बताना है। ऑप्शन ए है आपका कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान, ऑप्शन बी है बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान, ऑप्शन सी है आपका पेंच राष्ट्रीय उद्यान और ऑप्शन डी है दोस्तों संजय राष्ट्रीय उद्यान। तो इसमें से आपको बताना है कि कौन सा राष्ट्रीय उद्यान है जहाँ पर बाघों की संख्या सर्वाधिक है। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। क्या हो जाएगा दोस्तों? Option number A, Kanha Kisli राष्ट्रीय उद्यान। मैंने जब आपको ये उद्यान पढ़ाया था तो मैंने आपको इसके बारे में बताया था, ठीक है। इस राष्ट्रीय उद्यान के साथ साथ मैंने आपको सभी राष्ट्रीय उद्यानों की विशेषताओं के बारे में भी उसमें बताया, ठीक है। बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न फिर से आपको नदियों से संबंधित दे दिया गया है दोस्तों। आपको इससे पता चलता है कि आपको जो नदियों वाला टॉपिक है बहुत ही अच्छे से पढ़कर जाना है, क्योंकि नदियों से अक्सर एग्जाम में प्रश्न बनते हैं। प्रश्न है आपका कि मध्य प्रदेश में एक ऐसा स्थान है जहां दो नदियों का उद्गम दो किलोमीटर के क्षेत्रफल के अंदर होता है, वह कौन सा स्थान है? दोस्तों मध्य प्रदेश में एक ऐसा स्थान है जहां पर दो किलोमीटर के दायरे के अंदर से ही दो नदियों का उद्गम होता है, वो स्थान कौन सा है? ऑप्शन ए है आपका अमरकंटक, ऑप्शन बी है आपका दतिया, ऑप्शन सी है उमरिया और ऑप्शन डी है दोस्तों आपका बालाघाट। तो इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। क्या हो जाएगा इसका right answer? Option number A Amarkantak. Amarkantak के दो किलोमीटर के अंदर के क्षेत्र में ही दोस्तों दो नदियों का उद्गम होता है, ठीक है। बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न, ठीक है, देखते हैं। अगला प्रश्न जो है आपका कि गोंडवाना काल की चट्टानें मध्य प्रदेश के निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में पाई जाती है? Option A Satpura, option B Baghelkhand, option C Rewa Panna और ऑप्शन डी है आपका ए एवं बी दोनों। तो इसका आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी।
क्या हो जाएगा दोस्तों right answer? Option number D, A एवं बी दोनों। गोंडवाना काल की जो चट्टानें मध्य प्रदेश के निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में पाई जाती है? सतपुड़ा के क्षेत्र में पाई जाती है और बघेलखंड के क्षेत्र में भी पाई जाती है। चलिए दोस्तों देखते हैं आज का हमारा अगला प्रश्न और आज का लास्ट प्रश्न। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों कि अहिल्याबाई कहाँ की रानी थी? Option A Gwalior, option B Malwa, option C Jaipur और ऑप्शन डी आपका बीजापुर। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। क्या हो जाएगा इसका right answer? Option number B Malwa. Ahilyabai जो थी कहाँ की रानी थी दोस्तों? मालवा की रानी थी। तो दोस्तों आज के लिए वीडियो में इतना ही। आशा करता हूँ कि आपको वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें और आप चाहते हैं कि हम आगे भी आपके लिए ऐसे ही महत्वपूर्ण वीडियो लाते रहे तो जल्दी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही में bell icon को प्रेस कर दीजिए जिससे आपको हमारे आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन मिलते रहें। और अगर आप हमारा व्हाट्सअप ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं तो डिस्प्ले पर नंबर दिया गया है, आप इस नंबर पर ज्वाइन लिखकर मैसेज सेंड कर सकते हैं, आपको हमारा व्हाट्सअप ग्रुप सेंड कर दिया जाएगा। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री महाकाल।